हाय गाइस, तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि आपकी एनटीए की फाइनल प्रोविजनल आंसर की रिलीज कर दी गई है और इस आंसर की के अंदर आपको टोटल नंबर ऑफ 333 क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया गया है। अब आपको इन क्वेश्चंस के लिए ग्रेस मार्किंग दी जाएगी अगर आपने उनको पेपर में अटेम्प्ट किया है तो। अब देखो ये कैसे पता चलेगा कि आपको कितने ग्रेस मार्क्स मिलेंगे, तो ये डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि आपने किस दिन पेपर दिया था, यानी किस डेट को आपका पेपर था। दूसरी चीज, आपका पेपर किस शिफ्ट में हो रहा था। तीसरी चीज, आपने किस सब्जेक्ट को अटेम्प्ट किया है, यानी कि आपके अब देखो इस वीडियो में मैं आपको ये सब बातें बताने वाली हूँ कि आपके शिफ्ट में कितने क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया गया है, आपके सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया गया है, ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि आपके ग्रेस मार्क्स के बाद आपके कितने मार्क्स बढ़ने के चांसेस होंगे। तो, तो जस्ट फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो आप ट्वेंटी फर्स्ट मई को शिफ्ट वन के अंदर इंग्लिश के पेपर में इस क्वेश्चन को, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन जो ड्रॉप दिख रहा है आपको यहाँ पे, इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया गया है। ये क्वेश्चन लास्ट टाइम जब आंसर की आई थी उसमें ड्रॉप नहीं था, बट है ना सिंपली मान लो कि इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया गया, क्या होता है कि अगर कोई बच्चा इसको अटेम्प्ट करके आ गया, चाहे वो A B C D option में से किसी को भी टिक करके आ गया, उसको क्या मिलेगी, तो पूरी की पूरी ग्रेस मार्किंग। यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट मई को शिफ्ट वन में जिस बच्चे ने इस पेपर को अटेम्प्ट किया था उसको ग्रेस मार्किंग दी जाएगी। दूसरी चीज ये है कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन भी मिले हैं जिनकी मल्टीपल आंसर करेक्ट हैं, यानी कि मल्टीपल आंसर होंगे उसके करेक्ट होंगे। ए बी सी डी में से मान लो दो आंसर करेक्ट हो सकते हैं या तीन आंसर करेक्ट हो सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे भी हैं जिनके चारों के चारों आंसर ही करेक्ट हैं। तो उस केस में क्या होता है कि मान लीजिए एक क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन मान लो, क्वेश्चन नंबर थर्टीन मान लो, उसमें कि उसका आंसर ए करेक्ट है, सी करेक्ट है, और आपने ए और सी में से किसी एक को टिक करके आए हो आप, तो आपको उसकी ग्रेस मार्किंग मिलेगी। अगर आपको बस ये आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको कितने ग्रेस मार्क्स मिलेंगे। मैंने पीडीएफ वाइज, सब्जेक्ट वाइज एक पूरी लिस्ट बनाई है जिसमें कि आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगी कैलकुलेट करने में कि आपको कितने मार्क्स मिलने वाले हैं, ग्रेस मार्क्स मिलने वाले हैं। जस्ट आप ये देख लो कि कितने क्वेश्चन ड्रॉप हुए हैं, उसके हिसाब से अपने मार्क्स को प्लस कर लो बस। डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है उस पीडीएफ को, या फिर पिन कमेंट में डाला होगा, जाके मिलाओ उसको, मैच करो, और जो भी आ रहे होंगे आपके रॉ स्कोर इसके बाद उसको कमेंट सेक्शन में जरूर डालना। बट एक, बट एक सेकेंड, मेरी एक और इम्पॉर्टेंट बात रह गई है, उसको भी सुन लो। प्रेफरेंस शीट, तो मैं बार बार बोल रही हूँ प्रेफरेंस शीट, ये जो चीज़ें हैं रॉ स्कोर, कॉलेज कौन सा मिलेगा, ये सारी चीज़ें तो चलती रहेंगी, ये रिजल्ट जो आपके रिजल्ट में क्लियर होके आ ही जाएगा। बट मेन चीज़ है प्रेफरेंस शीट, जो कि आपको खुद को बनानी है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, डिसाइडिंग फैक्टर है कि आपको कल को जाके कौन से कॉलेजेस मिलेंगे delhi university में आपको एडमिशन चाहिए तो, तो उस पर ध्यान दो। मेजर आपका फोकस है वो प्रेफरेंस शीट पे होना चाहिए, क्योंकि फेज टू का रजिस्ट्रेशन बहुत जल्दी स्टार्ट होगा, तो उस पर ध्यान देना। टॉप कॉलेज को हमेशा ऊपर रखना, लो रैंक कॉलेज को नीचे रखना, चाहे आपके मार्क्स दो दो सौ आए हों, चाहे आपके मार्क्स सात सौ आए हों, इस बात को ध्यान रखना और गांठ बांध लो, आपको टॉप कॉलेज को ऊपर रखना है। बस इतना ही कहना था मुझे। आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thank you so much for watching.